Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे REM relay के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस latest technology के रिलेस होते कैसे हैं। ये जो रिले है REM 615, इस रिले को प्रैक्टिकली हम लोग इंडस्ट्रीज़ में यूज़ भी करते हैं। देखिए ये जो रिले है ये ऐसे रिलेस हैं जो एक ही रिले मल्टीपल फॉल्ट्स की एनालिसिस कर सकता है, उनकी मॉनिटरिंग कर सकता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये रिले दिखता कैसा है, इसमें किस तरीके से फॉल्ट का डेटा रिकॉर्ड होता है, इसमें आप किस तरीके से सेटिंग्स देख सकते हैं, करंट कैसे देखते हैं, ये सब आज मैं ओवरव्यू करूंगा इस रिले का इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं। देखिए ये जो REM 615 relay है, सबसे पहले इस नाम का मतलब समझते हैं। देखिए जो REM है ये Motor Protection Relay को शो करता है। जैसे एक Feeder protection होता है जिसे REF 615 कहा जाता है, और जो Motor Protection Relay होते हैं उन्हें REM 615 कहा जाता है। अब ये जो 615 है, ये 615 सिर्फ इस रिले की एक सीरीज़ है। तो मेन चीज़ ये है कि ये जो रिले है ये एक ही रिले मल्टीपल फॉल्ट की मॉनिटरिंग कर सकता है, मल्टीपल पैरामीटर्स की मॉनिटरिंग कर सकता है और मल्टीपल फॉल्ट के अगेंस्ट आपके सिस्टम को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकता है। जैसे दोस्तों इस स्क्रीन में देखिए, इस स्क्रीन में ये दिखा रहा है कि आप इस रिले के थ्रू कौन-कौन से फॉल्ट से प्रोटेक्शन आपके सिस्टम में ले सकते हैं। ये जो लिस्ट मैंने आपको दिखाई है ये सिर्फ current protection की लिस्ट है। ऐसे ही वोल्टेज प्रोटेक्शन भी होता है और अदर प्रोटेक्शंस भी होते हैं। तो जैसे करंट में एक ओवर करंट होता है, अनबैलेंस्ड करंट होता है, अर्थ फॉल्ट में भी करंट की वेरिएशन देखने को हमें मिलती है। इस तरीके से जो मल्टीपल फॉल्ट्स होते हैं इन सभी फॉल्ट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन ये सिंगल रिले आपको प्रोवाइड करता है। अब बात ये है कि ये सारे कोड्स क्या लिखे हुए हैं, ये जो fifty oblique fifty one P लिखा है, 51N लिखा है, इसका क्या मतलब होता है? तो देखिए नॉर्मली इलेक्ट्रिकल स्टैंडर्ड्स में कुछ कोड होते हैं, ये वही सारे कोड्स हैं। हर कोड एक टाइप के फॉल्ट को रिप्रेजेंट करता है। जैसे fifty P oblique fifty one P ये इंस्टेंटेनियस ओवर करंट को रिप्रेजेंट करता है, जो 51N है ये अर्थ फॉल्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको इंडस्ट्रीज में वर्क करते वक्त इन कोड्स का रिप्रेजेंटेशन क्या है ये भी पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी आपकी कोई ड्राइव्स बंद होगी और आप ये चेक करने जाएंगे कि ये किस फॉल्ट पर बंद हुई है, तो वहाँ आपको ओवर करंट फॉल्ट या current unbalanced fault, earth fault ऐसा लिखकर नहीं आएगा। आपको इन कोड्स के थ्रू पता करना पड़ेगा कि एक्चुअल में किस फॉल्ट से आपकी ड्राइव बंद हुई है। पर दोस्तों एक ध्यान देने वाली बात यह भी है कि बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि इंडस्ट्रीज में एक ओवर करंट रिले होता है एक Earth fault relay होता है, एक Under voltage relay होता है। पर ये वीडियो बनाने का मेरा मेन पर्पज़ यही था कि आपको ये पता चले कि अब ऐसे रिलेस आ गए हैं जो एक ही relay ओवर करंट से भी प्रोटेक्शन देता है, अर्थ फॉल्ट से भी प्रोटेक्शन देता है, अंडर वोल्टेज से भी प्रोटेक्शन देता है। करंट अगर अनबैलेंस्ड हो जाए सिस्टम में तो भी ये उसे डिटेक्ट करके सर्किट को ट्रिप कराएगा। लॉक रोटर की कंडीशन होती है तो भी ये सेंस करेगा। तो ये जो एक ही relay है ये मल्टीपल फंक्शंस प्रोवाइड करता है आपको इंडस्ट्रीज़ में। और आजकल हम लोग इसी relay का यूज़ अपने सभी एच टी ड्राइव्स जो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर्स है उन सभी में यही relay का हम लोग यूज़ करते हैं। ये relay में दोस्तों एक फीचर्स हमें ये भी मिलता है कि ये फॉल्ट के डेटा को रिकॉर्ड कर सकता है। आप पिछले 15 दिन का या पिछले 20 दिन का डेटा इसमें देख सकते हैं कि पिछले 15 से 20 दिनों में कौन सी डेट को कितने बजे कौन-कौन से फॉल्ट पर ये पर्टिकुलर मोटर या ये पर्टिकुलर ब्रेकर ट्रिप हुआ था। जैसे आप इस स्क्रीन पर देखिए, इस स्क्रीन पर एक विंडो मैंने आपको दिखाई है जिसमें हम ये देख सकते हैं कि जब फॉल्ट आया था उस वक्त आर फेज में करंट कितना था, वाई फेज में कितना था और बी फेज में कितना था। देखिए किस फॉल्ट पर ये ड्राइव बंद हुई है ये आपको अलग जगह जाकर देखना पड़ेगा। पर जैसा कि हम इसमें देख रहे हैं कि आर फेज का करंट काफ़ी कम है as compare to Y phase और बी फेज। देखिए जो मैक्सिमम करंट I L one लिखा है ये आर फेज का करंट है, जो I L two है वो वाई फेज है और जो I L three है वो बी फेज है। I L का मतलब होता है लाइन करंट और जो मैक्सिमम करंट I L zero आप देख रहे हैं ये जीरो सीक्वेंस करंट के बारे में आपको बताता है। तो जब मेरी कोई ड्राइव बंद हुई, मैंने वहाँ पर जाकर देखा तो कोड्स देखकर मुझे ये पता चला कि ये करंट अनबैलेंस के वजह से ड्राइव ट्रिप हुई है। तो मैं ये भी देख सकता हूँ कि एक्चुअल में करंट कितना अनबैलेंस था। तो जब आप रिकॉर्डेड डेटा में जाएंगे तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि आर फेज, वाई फेज और बी फेज में फॉल्ट के वक्त कितना करंट गया था। अब आपके माइंड में ये भी डाउट आ रहा होगा कि ये 1.4 point four into I N जो लिखा है इसका क्या मतलब है। तो देखिए I N का मतलब ये होता है कि आपके ब्रेकर की रेटिंग कितनी है। ब्रेकर की जितनी रेटिंग है उसका 1.4 टाइम ज़्यादा करंट गया है फॉल्ट के वक्त। जैसे मान लीजिए आपका जो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर है ये 2000 एम्पियर्स इसकी करंट रेटिंग है। तो इस रिकॉर्डेड डेटा में हमें ये पता चल रहा है कि आर फेज में 0.6 जो लिखा है उतने टाइम्स ऑफ 2000 एम्पियर वैल्यू गई है। जैसे जो वाई फेज है उसमें 1.4 टाइम्स ऑफ 2000 एम्पियर जितना होता है उतना करंट गया था। बी फेज में भी 1.4 टाइम्स ऑफ 2000 एम्पियर। तो I N का मतलब ये है कि आपके ब्रेकर की रेटिंग कितनी है। तो इस हिसाब से इंडस्ट्रीज में हम लोग प्रैक्टिकली देखते हैं कि करंट कितना ज़्यादा गया था। ये जो R E F R E M relay हैं इन सभी में आपको यही पैटर्न दिखेंगे। आपको नंबर ऑफ टाइम्स में ये बताया जाएगा कि करंट कितना गया है। तो ब्रेकर की रेटिंग हम लोग I N बोलेंगे, जितना टाइम्स करंट गया है उतना वहाँ पे रिकॉर्डेड डेटा में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा।
अब दोस्तों ये स्क्रीन को भी देखिए, एक नॉर्मल रनिंग कंडीशन में जब आपकी ड्राइव नॉर्मल रनिंग कंडीशन में है तब आप ये सारे डेटा इजीली इस रिले में देख सकते हैं। बहुत बार अगर हमें रनिंग करंट देखना है तो या तो हम टोंग टेस्टर का यूज़ करते हैं, फ्लूक मीटर का यूज़ करते हैं, या तो फिर हम मल्टी फंक्शन मीटर्स का यूज़ करते हैं, जो एनर्जी मीटर्स इंडस्ट्रीज़ में लगे होते हैं उनका यूज़ करते हैं। पर ये जो R E M R E F relays हैं, इनमें ये भी खासियत है कि आप रिले में देख सकते हैं कि आपके मोटर का रनिंग करंट कितना है। इस स्क्रीन पर आप देखिए, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये तीनों फेज में कितना करंट फ्लो हो रहा है ये भी बता रहा है, वोल्टेज कितना चल रहा है, लाइन वोल्टेज कितना है ये भी बता रहा है, फ्रीक्वेंसी कितनी है ये भी बता रहा है। तो ऐसे सभी पैरामीटर्स की ऑनलाइन मॉनिटरिंग आप इस रिले के थ्रू कर सकते हैं। तो आप सोचिए कि कितने एडवांस रिले आज के टाइम में आ गए हैं। इस एक ही रिले में आपको सब कुछ मिल जाएगा, सारे पैरामीटर्स की मॉनिटरिंग मिल जाएगी, सभी फॉल्ट के अगेंस्ट आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगा। आप इसमें अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं, डिले डाल सकते हैं, आपको इन्वर्स कर्व कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए या डायरेक्ट टाइम कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए ये भी आप इसमें सिलेक्शन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बनाने का आज का मेन पर्पज़ यही था कि जो अभी स्टूडेंट्स है, जो लोग अभी कॉलेज लाइफ में हैं, उनको ये पता चले कि बाहर इंडस्ट्रीज़ में अभी किस टाइप के रिलेस आ रहे हैं, कितना एडवांसमेंट अभी हो चुका है, हम लोग जो इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं वो क्या है और एक्चुअल में आपको जो इंडस्ट्रीज़ में देखने को मिलेगा उसमें गैप क्या है, ये चीज़ मुझे आज आपको बतानी थी इस वीडियो में। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। गुड।